Sairam children, how are you all? I hope you all are doing well at home and doing practice at home. Okay बेटा, सो देखो बेटा आज हम करेंगे न्यू टॉपिक है मैथ्स का which is greater and smaller. Okay, greater आपको पता ना कौन सा बड़ा है कौन सा स्मॉलर है, तो उसके लिए हमने मैंने आपको ना यहाँ पे कुछ क्वेश्चन लिख रखे हैं, इन्हीं के थ्रू हम देखेंगे कि कैसे हम देखते हैं कि कौन सा नंबर बड़ा है और स्मॉलर है। ठीक है, तो चाहे कितना भी बड़े से बड़ा नंबर आ जाए, आपने ध्यान से देखना है कि मैम कैसे कर रही है। देखो बेटा, अगर मैं आपको पूछूं कि which is bigger, hundred और सेवेंटी फाइव, आप आराम से बता दोगे मैम हंड्रेड बड़ा है। तो अब मैथ की लैंग्वेज में हम इसको कैसे लिखेंगे, क्या मैं जहाँ पे कौन सा साइन लगाऊंगी पता है आपको? I think आपको पहले भी पता है, ये वाला साइन ये लगाते हैं ना हम लोग, या तो हम ऐसे लिखते हैं या फिर हम ऐसे लिखते हैं। ये होता है मैथ्स में लिखने का कि ग्रेटर देन और स्मॉलर। तो पर इसको लिखेंगे कैसे हम, आपने ध्यान रखना है। इसको आप ऐसे सोचो कि ये चिड़िया की ना चोंच है, बीक होती है ना, चिड़िया खाना खाना खाती है, दाना खाती है, कुछ भी खाती है। अगर उसके आगे ज़्यादा ढेर सारा खाना पड़ा है या ढेर सारे दाने पड़े हैं, चावल के दाने पड़े हैं, तो वो ज़्यादा मुँह खोलेगी ना। तो ऑब्वियस है जिस तरफ ज़्यादा चीज़ें खाने की है वो उस तरफ ज़्यादा मुँह खोलेगी। ये खाने के लिए उसको मुँह खोलना पड़ेगा ना, उसने अपना मुँह खोल लिया। या फिर आप कह सकते हो एलिगेटर होता है ना, मगरमच्छ, उसको जितनी बड़ी चीज़ होगी, जितनी बड़ी मछली होगी, उसको खाने के लिए उतना बड़ा मुँह खोलेगा। तो वही चीज़ है, जितनी बड़ी उसको आगे दिखेगी कोई चीज़ उतना मुंह खोलेगा, मीन जो भी बड़ी होगी उसकी तरफ मुंह ओपन होगा। ठीक है, तो बेटा देखो ये तो आपने ईजिली कर लिया, बट अगर आपके पास फोर फाइव सिक्स ऐसे बड़े डिजिट्स हों, ज़्यादा डिजिट्स हो काउंट करने में, तो आप कैसे देखोगे? देखो जैसे ये है, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, काउंट the digits. आप ना डिजिट्स को काउंट करो। डिजिट्स समझते हो ना आप क्या है, नंबर जो भी इसमें काउंटिंग लिखी है, जैसे इसमें कितने डिजिट हैं, वन टू थ्री फोर, इसमें कितने हैं, वन टू थ्री, इसमें टोटल चार हैं, इसमें कितने हैं, तीन। तो बड़े डिजिट्स कितने किसमें हुए, ये नहीं देखना हमने कि ये इसमें twenty three four, no no, सिर्फ आपने डिजिट्स काउंट करने हैं। डिजिट्स मीन कितने हैं टोटल नंबर इसमें, जो हमारे काउंटिंग की होती है ना काउंटिंग नंबर, वो कितने हैं, इसमें फोर है, इसमें थ्री है, ज़्यादा किसमें है, इस वाले में ना, तो this is greater than this number. Okay, इसमें देखो इस किस में ज़्यादा लग रहे हैं, ऑब्वियस है ये है ना ज़्यादा, इसमें चार डिजिट है, इसमें तीन है, तो this is greater. इसमें ये तो इक्वल हो गई। चलो अगर ऐसे लग रहा है ना आपको इक्वल, इसमें भी चार है, इसमें भी चार है, काउंट करेंगे तो फिर हमने हमेशा लेफ्ट साइड से चलना शुरू करो, इधर को, इधर से पहले कंपेयर करते हैं, फोर है, इधर भी फोर है, सेम हो गया, सेवन है, सेवन है, सेम हो गया, यहाँ पे टू हो गया, यहाँ पे थ्री हो गया। अब हमने यहाँ पे देखना है कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है।
टू बड़ा है या थ्री बड़ा है? थ्री है ना, तो this side is greater. Okay, समझ आ रहा है ना? हमेशा लेफ्ट साइड से चलो। अगर आपके वो डिजिट्स में आपको इक्वल है ना, तो आपने इसको लेफ्ट साइड से काउंट करना शुरू कर दो, कंपेयर करना शुरू कर दो कि कौन सा छोटा कौन सा बड़ा है। अब ये देखो यहाँ पे कितने डिजिट है, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे कितने वन टू थ्री, ये बड़ा हुआ? नो, ये बड़ा है। बेटा ध्यान रखना, कभी भी अगर आपके इस साइड ना कितने भी नंबर हो, अगर इधर ज़ीरो है ना, इसको आपने देखना ही नहीं है, ज़ीरो का कुछ मतलब नहीं है, तो आपका सिर्फ ये नंबर है। तीन डिजिट इधर हुए, तीन इधर हुए, इधर वन है, इधर भी वन है, ठीक है, इधर थ्री है और इधर क्या है सिक्स, तो कौन सा बड़ा हुआ? सिक्स वाला बड़ा हुआ ना, तो ऐसे, ठीक है। इसमें देखो जीरो को तो हमने देखना ही नहीं है, कितने डिजिट हुए, थ्री थ्री, इधर दोनों सेम हो गए ना, देखो नाइन नाइन टू, टू के इक्वल है थ्री थ्री, इसमें आ गया इक्वल का साइन, ठीक है। ऐसे आगे चलो, five six two three four five हो गए, इधर फोर है तो ये बड़ा है, ठीक है। इसमें देखो, इसमें तो फोर डिजिट है, नहीं फोर नहीं है इसमें, इसमें हमने इसको देखना ही नहीं है ज़ीरो को, हमारे पास सिर्फ टू डिजिट्स हैं, इधर फाइव है और इधर सेवन है, कौन सा Greater है? This one, ठीक है। इधर से देखना शुरू करना बेटे, कभी ऐसा ना करना कि टू से कर देना टू इक्वल है, नहीं नहीं, हमेशा फाइव से शुरू करो आगे वाला नंबर, ठीक है। अब टू इक्वल टू के, थ्री इक्वल थ्री के, इधर ज़ीरो है इधर फाइव है, कौन सा बड़ा है ज़ीरो फाइव में से? ऑब्वियस है फाइव, ठीक है। इसमें से देखो सिक्स इक्वल सिक्स, टू और ज़ीरो में से कौन सा बड़ा है, ये बात, ठीक है। ये देखो आपने सभी क्वेश्चन कर दिए, वेरी गुड। अब ये क्वेश्चन भी देख लेते हैं, देखो कितना बड़ा क्वेश्चन है, काउंट करते हैं इसके digits, one two three four five six, one two three four five six, दोनों इक्वल हैं, इधर सेवन है इधर भी सेवन है, फाइव फाइव, बट यहाँ पे क्या आ गया ज़ीरो, इधर क्या आ गया वन, तो ये बड़ा हुआ ना, ठीक है। हमें तीसरे नंबर पे जाके पता लगा कि ये बड़ा हुआ, ठीक है। तो एक क्वेश्चन और होगा आपका, ऐसे ट्रू फॉल्स है, मैंने आपको कुछ ना स्टेटमेंट लिख कर रखी हुई है यहाँ पे, और आपको ऐसे मैं असाइनमेंट में भी दूंगी। देखो मैंने बोला है कि जो ये वाला नंबर है ना, इस वाले नंबर से ना बड़ा है, is greater than this number. आपने बताना है ये गलत लिखा है मैम ने या ठीक लिखा है। तो पहले बेटा क्या करना, आपने इस नंबर को ना ऐसे लिख लेना क्वेश्चन की फॉर्म में, लिख लिया। अब देखो ऐसे लिखने के बाद वही तरीका अपनाओ, या तो डिजिट्स काउंट करो, अगर वो सेम है फिर उसको कंपेयर करना शुरू करो। जैसे देखो इसमें कितने हैं, one two three four five, इसमें भी फाइव है। अब इधर वन है, इधर फाइव, ये तो हमें पहले डिजिट पे पता लग गया कौन सा बड़ा है, ये बड़ा है, है ना। अब इसमें देखो, इसमें लिखा है कि ये जो है ना नंबर इधर वाले, ये दोनों इक्वल है, आर इक्वल।
लिख लिया मैंने, लिखने के बाद देखो उसको ध्यान से, नंबर सेम भी है, कितने फाइव इधर है, फाइव इधर है, और है भी क्या है, इक्वल। हाँ ठीक है, ठीक है बेटा। अब ऐसे ही क्वेश्चन आपको मैं दूंगी, ध्यान से आपने करना है, ठीक है, और मुझे फिर आपने उसको सेंड करना है। ये देखो जैसे मैंने अभी लिखा था ना यहाँ पे कुछ काउंट the digits, और एक और बात आपने क्या किया था, हमने हमेशा कहाँ से देखना, हमने कंपेयर किधर से करना शुरू करना है, कंपेयर कहाँ से, फ्रॉम लेफ्ट साइड। हमेशा लेफ्ट साइड से आपने ऐसे चलना है, देखना कि कौन सा छोटा कौन सा बड़ा। हम इधर से देखना शुरू कर रहे थे ना, ठीक है। और अगर जीरो हो तो उसको जीरो अगर लेफ्ट साइड में हो, ज़ीरो ऑन लेफ्ट साइड, तो उसको हमने देखना ही नहीं है, जैसे ये वाली, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आपने करने हैं। तो अब आराम से अब ये आप इस वीडियो को देखोगे ध्यान से, मम्मी को पास में बिठाओ, पापा को बिठाओ, बड़े भाई बहन को बोलो कि अगर मुझे समझ नहीं आ रहा तो आप मेरी हेल्प करो, ठीक है। फिर उसके बाद मैं आपको क्वेश्चन भेजूंगी, वो आपने सोल्व करने और मैम को सेंड करने हैं, ठीक है बेटा जी। साई राम।